स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए एक बहुत ही वर्सिटाइल आइटम है इसका breakfast बनता है इससे snacks बनते है और इसका में कोर्स भी बनता है तो आज हम बनाएंगे कश्मीरी एक करी जिसे कहते हैं ठूल जंबूर एक करी बनाने के लिए मैंने लिए हैं छे बॉइल अंडे इनको में तीन से चार चम्मच मस्टर्ड ओयल में पैन फ्राइ करूँगे तेल गरम हो जाए तो इसमें एग्स पैन फ्राइ करेंगे इन्हें आप तर्न करते रहें ताकि यह हर साइट से ब्राउन हो जाएं अंडे एकदम गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अब हम इनको निकाल लेंगे इसी तेल में अब हम एक करी का मसाला बनाएंगे एक चोथाई चम्मच हींग एक तेज पत्ता, तीन लॉंग, एक मोटी लाइची, आदा चम्मच कुटा हुआ अध्राग और आदा चम्मच कुटा हुआ लस्सन एक मेडियम साइज प्याज लंबा लंबा कटा हुआ इसको हम हल्का ब्राउन करेंगे प्याज हल्का ब्राउन करने के बाद आदा चम्मच हल्दी, डेड़ से दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पावडर, इसको मिक्स करके हल्का सा पानी डाल दीजे, अब इसमें मैं डालूँगी दो चोटे टमाटर की प्यूरी, नमक स्वादा नुसार, आदा चम्मच ड्राई जिंजर पावडर, दो चम्मच सौंफ पावडर, अब हमारे टमाटर पक चुके हैं, इसमें थोड़ी सी कारी बनाने के लिए मैं इसमें डालूँगी एक से डेट का पानी, इसको एक बॉयल दे देंगे, कारी बॉयल हो गई है हमारी, अब हम इसमें एग्स डाल देंगे, अब एग्स को अच्छे से कारी में मिक्स कर लेंगे, और फिर इसको पांच से दस मिनिट तक ढख कर कुक करेंगे, ग्रेवी थिक हो चुकी है, ठूल जंबूर एक दम रेड़ी है, बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है, आप इसे रोटी या राइस के साथ सर्व करिए, और ऐसी और डिलिशिस कश्मीरी रेसिपीज देखने के लिए देखते रहें, स्वाद अनसार,